रामदेव बाबा भी भगवा कलर का गमछा पहन करके प्रचार करते हैं, तो उस समय आप लोग विरोध क्यों नहीं करते? शाहरुख़ ख़ान मुसलमान है इसलिए इस फिल्म का विरोध हो रहा है।
अरे बिल्कुल, पठान बनाना ही था तो वो बुरका वाली को लेकर बना लेता, तब हम मान लेते। वो बुरका पहनकर आया नहीं, वो अंग वस्त्र हिंदू की बहन बेटी को उठा कर लाया।
अक्षय कुमार का भूल भुलैया मूवी भी देखे होंगे, उसमें भी एक गाना, उसमें भी हीरोइन भगवा कलर का कपड़ा पहन करके पूरा एकदम अंग प्रदर्शन कर रही है। निरहुआ भी बहुत मतलब कि अंग प्रदर्शन के बहुत सारे गानों में, रवि किशन जी के हैं, उन लोगों का विरोध आप लोग क्यों नहीं करते?
उसका हस्बैंड भी है रणबीर कपूर, वो भी नंग वस्त्र पहनता है, उसका कॉपी ये भी कर ली है। ये लोग ये लोग खानदान के लगता है नंगा पैदाइशी ये लोग है रणबीर कपूर।
समकोण जानते थे, त्रिकोण जानते हैं, लेकिन ये पादुकोण कहाँ से आ गए इसको तो हम लोग जानते ही नहीं है। पूरी तरह तरीके से बॉयकॉट करना है इसको।
अरे ऐसे ऐसे शाहरुख़ ख़ान तो हमारे बजरंग दल में बहुत सारे पड़े हुए हैं। पूरा फिल्म रिलीज होने ही नहीं देंगे तो होगा कैसे? नहीं होने देना है ना, एकदम होने ही नहीं देना है रिलीज को।
कहीं आप लोग विरोध करने के चक्कर में पठान को सुपरहिट न करवा दें।
नहीं, जब
नमस्कार, प्रणाम, मैं Amit Chaurasiya और आप देख रहे हैं Nalanda Dastak. आपको बहुत अच्छे से पता होगा शाहरुख़ ख़ान का एक फिल्म आने वाला है जिसका नाम है पठान, और उस पठान का एक गाना रिलीज हुआ है बेशर्म रंग, और उस बेशर्म रंग गाने को लेकर के पूरे देश में जो बीजेपी शासित प्रदेश है, यहाँ तक कि और भी बहुत सारे राज्यों में उसका विरोध हो रहा है, पठान फिल्म का विरोध हो रहा है, शाहरुख़ ख़ान का विरोध हो रहा है, खास करके जो उस गाने में अभिनय कर रही है जो अभिनेत्री हैं उनका विरोध हो रहा है। यहाँ पे बजरंग दल के कुछ कार्यकर्ता हैं, कुछ नेता हैं, हम उनसे वार्तालाप करेंगे कि आखिरकार ये लोग पठान फिल्म का विरोध क्यों कर रहे हैं। भैया सबसे पहले बताइएगा आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम कुंदन कुमार है और बजरंग दल का मैं जिला संयोजक हूँ।
अच्छा, जिला संयोजक हैं बजरंग दल के कुंदन जी। कुंदन जी, सीधा सवाल यही होगा कि पठान फिल्म का विरोध क्यों?
पठान का विरोध तो होना ही चाहिए। जिस प्रकार से ये जिहादी लोग हिंदू लड़कियों को रखकर और खुद भगवा को पहनाकर और खुद हरा टी शर्ट शर्ट पहनता है, ऐसे शाहरुख़ ख़ान को तो विरोध होना ही चाहिए।
उसका मेन रीज़न क्या है विरोध होने का?
रीजन यही है कि भाई वो जिहादी है, वो पाकिस्तान को अच्छा मानता है, भारत को अच्छा नहीं मानता है, तो वो तो होना ही चाहिए उसका।
अच्छा, नहीं, बहुत सारे जो इनके सपोर्टर हैं वो बोल रहे हैं कि शाहरुख़ ख़ान मुसलमान है इसलिए इस फिल्म का विरोध हो रहा है।
अरे बिल्कुल, जब उसको भारत पसंद ही नहीं है, और ऐसा तो बहुत सारे लगभग सेवेंटी परसेंट मुसलमान हैं जिसे भारत पसंद ही नहीं है, तो वो जाते हैं पाकिस्तान जाएंगे अपना।
अच्छा, उस गाने का आप लोग विरोध कर रहे हैं या फिर पूरे फिल्म का विरोध कर रहे हैं?
हम लोग गाना नहीं, हम लोग पूरे फिल्म का विरोध कर रहे हैं।
तो पूरा फिल्म तो अभी रिलीज भी नहीं हुआ है कुंदन जी।
पूरा फिल्म रिलीज होने ही नहीं देंगे तो होगा कैसे? नहीं होने देना है ना, एकदम होने ही नहीं देना है रिलीज को, एकदम नहीं होने देना है।
बॉयकॉट पूरी तरह।
अच्छा, बाईकॉट आप लोग कर रहे हैं पूरे फिल्म का?
हाँ, पूरे फिल्म का हम लोग बाइकआउट कर रहे हैं।
बाईकॉट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उसमें शाहरुख़ ख़ान है।
हाँ बिल्कुल, शाहरुख़ ख़ान है। और ऐसे ही ऐसे जो भी लोग आएंगे जो हिंदू के प्रति कुछ षड्यंत्र रचकर फिल्म बनाएंगे, उसको चलने हम लोग नहीं देंगे।
अच्छा, इसके पहले भी बहुत सारा फिल्म रिलीज हुआ है, उसमें भगवा कलर का अपमान किया गया है, रामदेव बाबा भी भगवा कलर का गमछा पहन करके प्रचार करते हैं, तो उस समय आप लोग विरोध क्यों नहीं करते?
रामदेव बाबा भगवा की उनकी पहचान है, और रामदेव बाबा जहाँ तक की बात है तो वो वो बिल्कुल वस्त्र भगवा ही पहनते हैं, तो उनको योगा करना होता है तो उनके हिसाब से वो चल सकता है, है ना। वो भगवा जिस उनका है लिबास जो है, तो योगा करेंगे तो किस प्रकार से करें, उसी प्रकार से कर सकते हैं वो तो। हम्म।
बिकनी पहनने में ऐलान।
अच्छा, बिकनी पहन करके जो deepika padukone है उस फिल्म में, सॉरी उस गाने में जो अभिनय कर रही हैं, किस हद तक सही है? मतलब अश्लीलता पड़ोस रहे हैं, खुलेआम बताया जाता है कि भोजपुरी में अश्लीलता है, लेकिन बॉलीवुड में इस प्रकार का अश्लीलता होता है तो सब लोग चुप्पी साध लेते हैं, और कुछ संगठन हैं जो उस प्रकार के जो अश्लीलता को होता है उसको बढ़ावा देते हैं, उन लोगों को क्या कहेंगे?
पहले तो ये deepika padukone के मैं पहले के बारे में इसके बताता हूँ। जब सीए आया था तो यही deepika padukone है जो टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ ये लोग शामिल होने के लिए गए थे। तो इससे ऐसे तो बिल्कुल बेकार नज़र आती है, ये सिर्फ नाम की हिंदू दिखाई देती है और मुझे तो ये बिल्कुल पसंद ही नहीं है। जो भारत की बात को, भारत की तोड़ने की बात को करे और उसके सपोर्ट में ये लोग खड़ा होती है, deepika padukone तो हम लोग बिल्कुल पसंद नहीं करते हम लोग।
अच्छा, वो अपने आप को खान बांधते में अथी खान बताते हैं, बादशाह बताते हैं, स्टार बताते हैं। शाहरुख़ ख़ान जो है बोलते हैं कि हम स्टार हैं, और उनके जो कुछ प्रशंसक हैं वो भी मानते हैं कि वो स्टार है। आप लोग क्या मानते हैं उनको?
अरे ऐसे ऐसे शाहरुख़ ख़ान तो हमारे बजरंग दल में बहुत सारे पड़े हुए हैं, ठीक है। वो एक शाहरुख़ ख़ान है, हमारे पास सौ करोड़ शाहरुख़ ख़ान पड़े हुए हैं, ठीक है, लेकिन खान से हम तुलना उसकी नहीं कर सकते। हमारा हिंदू है और उससे ज़्यादा शेर है। वो अलग इंडस्ट्री के रूप में हम लोग हम लोग पूरे समाज के रूप में और पूरे देश के लिए हम लोग हैं।
अच्छा, पूरे क्या बोलते हैं कि बॉलीवुड का आप लोग विरोध करते हैं, खास करके कुछ वर्ष से अगर देखा जाए तो ट्रेंड आ गया है बाइकॉट बॉलीवुड, बाइकॉट बॉलीवुड क्यों भाई?
बाइकआउट बॉलीवुड होना ही चाहिए। जो समाज की बात को नहीं जो है, कोई अंगा अनंग वस्त्र पहन कर आएगा और हम उसकी बात को हम समर्थन करेंगे क्या? एकदम बिल्कुल समर्थन नहीं करेंगे। हमारी बहन बेटियों का इज्जत है। अगर वो उसे यही पिक्चर पठान बनाना ही था तो वो बुर्का वाली को लेकर बना लेता, तब हम मान लेते। वो बुर्का पहन कर आया नहीं, वो अंग वस्त्र हिंदू की बहन बेटी को उठा कर लाया। बुर्का में डालता तो मुझे बहुत अच्छा लगता, उसकी बेटी भी तो है, उसको उठा कर लाता, वो बहुत अच्छा लगता मुझे।
अच्छा, मतलब कि उस दौरान आपको क्यों अच्छा लगता उनके बेटी और बहन आती तो?
तो भाई हमारे पे कौन सा अच्छा लग रहा है जो हमारी बहन बेटी को उठा कर लाया है वो तो।
अच्छा, आपकी बहन बेटी है वो जो उसमें मतलब कि अभिनय कर रही है।
बिल्कुल हमारी बहन बेटी है, वो हिंदू समाज की है, लीड करने वाली बहन बेटी है हमारी। हम्म लेकिन तो वो जो बहन भी है वो बिल्कुल मेरे तो जो टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ में शामिल है। मैं तो उसको deepika padukone से यही कहूँगा कि अभी भी मौका है, सुधर जाओ, वरना तुम्हें रोड पर लाने में देर नहीं लगेगा। या तो शाहरुख हो और या तो फिर आपका deepika padukone हो, चाहे को एक उसका हस्बैंड भी है रणबीर कपूर, वो भी नंग वस्त्र पहनता है, उसका कॉपी ये भी कर ली है। ये लोग ये लोग खानदान के लगता है नंगा पैदाइशी ये लोग है, रणबीर कपूर है ये दोनों।
भारत का संस्कृति जो है
हम्म।
मतलब कि इस एक, एक प्रकार से देखा जाए, कुंदन जी, कुंदन जी नाम होता है ना, कुंदन जी, तो भारत का जो संस्कृति है जो मतलब कि पूर्वज से आया चला आ रहा है, उसको ये लोग तोड़ने का कोशिश कर रहे हैं।
ये लोग बिल्कुल तोड़ने का तो साजिश ये बॉलीवुड वाले कर ही रहे हैं, और अब देखा देखी अब ले ये लोग भोजपुरी इंडस्ट्री भी करना शुरू कर दिए हैं, है ना। तो ये लोग बॉलीवुड के जो लोग हैं, इन लोग से तो भाई एकदम बिल्कुल इस प्रकार की जो भी मूवी लाते हैं, जो नंगा परोसते हैं, कपड़े ड्रेस को जो लाते हैं, उन लोगों को तो साफ तौर से है कि उन लोग का तो बिल्कुल होना ही होना चाहिए, बिल्कुल बॉयकॉट होना चाहिए।
अच्छा, आप एक युवा हैं तो अक्षय कुमार का भूल भुलैया मूवी भी देखे होंगे, उसमें भी एक गाना, उसमें भी हीरोइन भगवा कलर का कपड़ा पहन करके पूरा एकदम अंग प्रदर्शन कर रही है। निरहुआ भी बहुत मतलब कि अंग प्रदर्शन के बहुत सारे गानों में, रवि किशन जी के हैं, उन लोगों का विरोध आप लोग क्यों नहीं करते हैं?
तो वो बहन बेटी थोड़ी ना है। अरे वो
नहीं, वो खुद नहीं, उसमें जो अभिनय करती हैं, जो हीरोइन है, वो भी उस प्रकार का कपड़ा पहनते हैं, तो उस समय तो आप लोग चुप हो जाते हैं।
क्यों नहीं चुप हो, चुप होंगे एकदम होना ही चाहिए।
तो मतलब कि दोहरा दोहरा नीति क्यों?
दोहरा नीति कहाँ इसमें हो रहा है? अरे भाई हम सीधा सीधी बोल रहे हैं, हम हिंदू की सपोर्ट करते हैं, अगर हिंदू हित की बात जो करेगा वही है, ठीक है।
अच्छा, हिंदू अश्लीलता फैलाए तो कोई दिक्कत नहीं।
ये हिंदू अश्लीलता कहाँ फैला रहा है? अगर वैसे लोग अश्लीलता कोई फैला रहे हैं तो उन लोग को भी मेरा निवेदन है, उनको चेतावनी देंगे, क्योंकि वो मेरे हिंदू है, उनको हम समझा सकते हैं। लेकिन जो जिहादी लोग हैं उनको समझाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उनकी मानसिकता वो बनी हुई है, प्री प्लान से चल रहा है उनका सारा का सारा षड्यंत्र जिहादियों का फैला हुआ है, और हम लोग पूरा षड्यंत्र को हम लोग समझ चुके हैं बढ़िया तरीके से।
प्री प्लान किए हुए है, वो लोग
तो अब ये सब चलने वाले नहीं हैं।
शाहरुख़ ख़ान बोलते हैं किसी भी कीमत पे ये जो मूवी आने वाली है वो रिलीज होगी और संभावित डेट पे ही रिलीज होगी।
रिलीज होगा, हम लोग भी तैयार हैं, रिलीज होगा, किसी भी हॉल में तो लगेगा ही।
रिलीज होने ही नहीं देंगे हम लोग तो रिलीज
इतना कहते हैं कि अगर हमारे ज़िले के अंदर में किसी भी हॉल में लगेगा तो मैं विरोध प्रदर्शन करूंगा। और हमारे ऐसे मेरे पास इतने सारे कार्यकर्ता हैं कि मूवी देखने के लिए नहीं जाएंगे, आप आकर वहाँ देख लीजिएगा कि कौन से सिनेमा हॉल में जाकर कोई हिंदू अगर मूवी देखता है तो आप मुझे बता के आके दिखाइएगा।
किस प्रकार से आप लोग विरोध करें कुंदन जी?
हर तरीके से विरोध करेंगे, जा जाकर घर घर समझाएंगे, हिंदुओं को, हॉल वाले को समझाएंगे। अगर नहीं समझ में आएगा तो उसका प्रदर्शन कुछ और तरीके से भी करेंगे हम लोग।
अच्छा, आप लोग एकदम तैयार हैं विरोध करने के लिए,
बिल्कुल पूर्ण तरीके से हम लोग तैयार हैं।
क्या कहेंगे निशांत जी?
पूरी तरीके से। पहले तो अभी हम लोग समकोण जानते थे, त्रिकोण जानते हैं, लेकिन ये पादुकोण कहाँ से आ गए इसको तो हम लोग जानते ही नहीं है। पूरी तरह तरीके से बॉयकॉट करना है इसको एकदम। भारत का जो संस्कृति है वो कुछ और नाम से जाना जाता है, लेकिन आजकल बॉलीवुड में क्या है कि एकदम पूरा अश्लीलता दिखाया जा रहा है, पूरा भारत के संस्कृति को बर्बाद करने का एक ये लोग रच रहे हैं। इस तरह से पूरे अश्लीलता दिखा करके भारत के इतिहास को, भारत का जो संस्कृति है उसको बर्बाद करने का प्रयास कर रहे हैं। तो इसको पूरी तरीके से हम लोग बॉयकॉट करते हैं और आगे भी करते रहेंगे। पहले भी जो फिल्म आए हैं उसको भी बॉयकॉट करते आए हैं हम लोग।
अच्छा, इनको क्या कहेंगे जी? इसके पहले एक मूवी आई थी, आ, कौन खान तो थे, देखिए उनका भी नाम हम भूल गए,
खान गैंग वाले के तो मानसिकता बन पड़ी है, वो लोग जिहादी जो है वो प्लान बना चुका है कि हम लोग को हिंदू को कैसे नीचे दिखाना के कोशिश में लगे हमेशा।
पीके फिल्म में भी उस प्रकार का मतलब कि हिंदू देवी देवताओं का विरोध किया गया था।
बिल्कुल बिल्कुल, ये आमिर खान जो है, है ना, आमिर खान जो पीके मूवी जो दिखाया था, तो वो अभी उसकी बेटी को देख रहे होंगे कि वो कैसे वो उसको बुर्का पहनाने की कोशिश में नहीं लगा रहता है ना। तो आमिर खान को, को तो कहना, मुझे कहना ही ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे। बाकी हिंदू समझदार है, बाकी वो लोग को भी तो पता है कि क्या आगे होने वाला है।
अभी लाल सिंह चड्ढा पूरी तरह से फ्लॉप किए करवाए हम लोग, सब लोग मुहिम चलाए बॉयकॉट करके और उनका पूरी तरह से फ्लॉप हुआ है मूवी लाल सिंह चड्ढा आमिर खान का।
अच्छा, लाल सिंह चड्ढा जब मूवी रिलीज होने वाली थी तो उस समय आप ही के राज्य के एक अभिनेत्री हैं, आ, क्या नाम है, अक्षरा सिंह। अक्षरा सिंह उस फिल्म के समर्थन में आ गई थी, उनको क्या कहेंगे? हो सके फिर पठान के समर्थन में आ जाए।
क्या फ़ायदा हुआ?
फ़ायदा क्या हो जाएगा उससे? उससे देखिए कुछ लोग ऐसे भी हमको मालूम है कि जयचंद छुपा हुआ रहता है, जयचंद तो होते ही होते हैं, कोई ना कोई तो जयचंद निकलेगा ही। तो वैसे वैसे जयचंद को हम लोग ध्यान नहीं देते हैं। हाँ, वैसे वैसे जयचंद पर हम ध्यान नहीं देते। तो उसी जयचंद में ये अक्षरा सिंह भी गिनती आती है कि वो भी जयचंद की गिनती में आ जाती है।
कुछ एक्सेप्शनल केसेस होते हैं।
हाँ बिल्कुल, वो सब किस एक्सेप्शनल होते हैं वो लोग।
अपना पॉपुलैरिटी के लिए वो लोग करते हैं, लेकिन उससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, पूरे तरीके से फ्लॉप होगा। फिर हम लोग रिलीज ही नहीं होने देंगे। पहली बात तो कोशिश यही है कि हम लोग इसको रिलीज ही नहीं होने दें।
अच्छा, कुछ जो धार्मिक संगठन है या फिर यूँ बोले कि कुछ राज्य में, मतलब कि जहाँ पे बीजेपी शासित प्रदेश है, बिहार में तो कुछ दिन पहले गठबंधन टूट गई और दूसरे के पाले में नीतीश कुमार जी चले गए, तो सिर्फ बीजेपी शासित प्रदेश में ही बैन होगा अति आप लोग मतलब कि विरोध करेंगे, या फिर सभी राज्यों में, या फिर मतलब कि कुछ सिलेक्टेड जगह पे विरोध मतलब कि देखने के लिए मिलेगी?
सभी जगह पे होंगे, जहाँ जहाँ हिंदू हैं वहाँ वहाँ होंगे, जहाँ संगठन अपना मजबूत है वहाँ वहाँ होंगे। जहाँ हिंदू को लगता है कि हमारे हिंदू हित के लिए कार्य होना है वो तो करेंगे ही करेंगे। ऐसा नहीं है कि नहीं, विरोध तो सभी जगह होना है।
प्रयास है हम लोग का इसको विदेश में भी नहीं अथी फिल्माया जाए, क्योंकि हमारा जो बॉलीवुड का फिल्म है ये विदेशों तक बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। हाँ, लेकिन आजकल क्या है, आजकल के नए जो स्टार है ये अपने पॉपुलैरिटी के लिए अ, अलग तरीके से हमारी संस्कृति को दिखा रहे हैं। तो हम लोग का प्रयास है कि हम लोग कहीं नहीं इसको पूरे व्यापक तरीके से इसको बॉयकॉट किया जाए, कहीं नहीं इसको रिलीज किया जाए।
अच्छा, कहीं नहीं आप लोग रिलीज होने देंगे, लेकिन भोजपुरी में जिस प्रकार से अश्लीलता बढ़ रही है कुंदन जी, उस कला, उन कलाकारों को क्या कहेंगे?
नहीं, वो लोग जो अश्लीलता फैला रहे हैं तो मैं बिल्कुल ये रील्स जो जितना देखता हूँ मैं मोबाइल पर, मुझे तो अब रील्स देख के घिन आने लगी है। पहले तो स्टेज शो किया जाता था, अभी तो घर घर में स्टेज शो चल रहा है। तो मैं तो उन सभी हिंदू भाइयों से यही कहूँगा कि भाई अपने अपने घर के बहन बेटी को समझाओ, ये जो दिन दहाड़े ये रील्स बना रही है, नंगा परोस रही है, ये बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। उन लोग को मैं बिल्कुल मैं यही कहूँगा कि उन लोग को समझाने की आवश्यकता है।
हमारा भारत विश्व गुरु कैसे बनेगा? हमारा जो संस्कृति था, जो धरोहर था, उसको अगर अगर वापस हम लोग ले आते तो अपने आप विश्व गुरु बन जाएगा। ये हम लोग वेस्टर्न कल्चर ला के थोड़े विश्व गुरु बन सकते हैं। हमारा जो संस्कृति है उसको बचाना होगा, उसका संरक्षण करना होगा, उसी के जरिए हम लोग विश्व गुरु का टाइटल जो है फिर से हासिल कर सकते हैं।
अच्छा, आप लोग विश्व गुरु बनाने के राह पर चल पड़े हैं,
अखंड हिंदू राष्ट्र।
अखंड हिंदू राष्ट्र। क्या कहेंगे भाई साहब?
जी सर।
मूवी के बारे में क्या कहेंगे? खान साहब का मूवी आ रहा है,
फ्लॉप होना ही चाहिए। ऐसा ऐसा मूवी एकदम एकदम फ्लॉप होना चाहिए।
क्यों आप लोग विरोध कर रहे हैं?
क्योंकि ये देश का तोड़ने का हम लोग हिंदू समाज को हमेशा नीचा दिखाने का कोशिश किया जा रहा है।
एक दादा है, इधर आ जाइए दादा, क्या नाम है?
पैरू पैरू साधु।
आए? पैरू साधु नाम है। क्या करते हैं? इधर हट जाइए। क्या करते हैं आप?
ऐसे बैठे झूमे हैं।
अच्छा, एक फिल्म वगैरह आने वाले, फिल्म वगैरह देखते हैं?
नहीं इतने मत दीजिए, अपने से दी।
हैं? अच्छा, ये मतलब कि बोलने के अथी में नहीं है, कुछ कहिएगा भाई साहब? हाँ
हाँ, ये हमारे समाज को नीचा दिखाना चाहते हैं पठान फिल्म
क्यों आपको लगता है कि पठान फिल्म आपके समाज को नीचा दे?
ना, कि वो ऐसा ड्रेस में आया है ना उस गाना में जो हमारे हिंदू धर्म को नीचा दिखाना चाह रहा है वो।
आप लोग नहीं देखिएगा फिल्म?
नहीं, नो, विरोध करते हैं।
विरोध कीजिएगा। तो फिल्म का विरोध करते हैं, उस गाने में जो deepika padukone अभिनय कर रहे हैं उनका विरोध करते हैं या शाहरुख खान का विरोध करते हैं?
दोनों का विरोध करते हैं।
पादुकोण पूरा फिल्म को विरोध करते हैं, मतलब कि बिहार शरीफ में उसको चलने नहीं देते।
फिल्म को विरोध करेंगे, नहीं चलने देंगे।
आप क्या करते हैं भाई?
हम टाइल्स मार्बल ठेकेदारी करते हैं।
अच्छा, टाइल्स मार्बल का ठेकेदारी करते हैं और उस फिल्म का विरोध करते
फिल्म का विरोध करेंगे।
हैं। इस फिल्म का विरोध करेंगे या फिर पूर्व में मतलब कि जो आने वाला फिल्म है, बहुत सारे जो खान गैंग हैं जो इसी प्रकार का प्रवृत्ति अपना करके आते हैं और हिंदुओं को नीचा दिखाने का काम करते हैं, उन लोगों को क्या कहेंगे?
पूरा उन लोग को पूरा विरोध करते हैं हम लोग, हमेशा विरोध ही करेंगे और हमारा समाज भी विरोध करना चाहिए उसको।
हिंदू संस्कृति को नीचा दिखाने का काम कर रहे हैं वो लोग।
काम करते हैं, हाँ, उन लोग यही काम ही करते हैं उन लोग।
दे
उनको हमारे देश से डर लगता है और आमिर खान का बेटी लंगा आती है केक काटने के लिए, उनको हमारे समाज से डर लगता है और हमारा भारत देश से डर लगता है और उनका बेटी है जो लंगा केक काटती है और हमारे समाज को ख़राब करती है।
अच्छा, समाज में अश्लीलता पड़ोस रही है, आप ये कहना चाह रहे हैं।
जी एकदम सलमान खान शाहरुख खान का यही काम है आमिर आमिर खान का।
अच्छा, सलमान खान का ये बात करें, कुछ महीना आती कुछ वर्ष पहले बजरंगी भाईजान एक फिल्म आया था, सुपर डुपर हिट हुआ था कुंदन जी,
वो तो होगा ही, वो वो दिखाया था कुछ ना कुछ, उसका स्टोरी जो थी ठीक ठाक ही थी, लेकिन वो जो नाम था वो बिल्कुल गलत था, है ना। बजरंगी के साथ भाई जान नहीं लगाना चाहिए था, क्योंकि जान का शब्द वो मुस्लिम लोग करते हैं, हम लोग जान के शब्द हम लोग भाई का प्रयोग करते हैं, तो बिल्कुल वो तो नाम बिल्कुल गलत ही था मेरे हिसाब से।
फिर भी वो सुपर हिट हुई थी।
सुपर हिट तो होगा ही, लोग हिंदू देखने के लिए जा रहे हैं तो सुपर हिट होगा ही।
तो अब कैसे उन लोगों को पकड़िएगा आप?
पकड़ेंगे, क्योंकि हमारा हिंदू अब जाग उठ उठा है, वो तो पकड़ेंगे ही पकड़ेंगे, ये तो श्योर है।
कहीं आप लोग विरोध करने के चक्कर में पठान को सुपर हिट न करवा दें।
नहीं, जब जब संकट आया है देश का संकट भागेगा। जब जब हिंदू जागा है और देश का संकट भागा है तो भागेगा। हिंदू हम लोग जाग गए हैं तो वैसे वैसे कितने पठान आएंगे कितने चले जाएंगे मुझे उसकी चिंता नहीं है। बहुत सारे मूवी जो है फ्लॉप आने वाली जो है वो भी फ्लॉप होगी, जो हिंदू विरोधी काम करने वाले लोग हैं।
देखिए यहाँ पे कुछ बजरंग दल के कार्यकर्ता थे, नेता थे, इन लोगों का कहना है कि हम लोग जो पठान फिल्म आने वाला है उसका विरोध करेंगे और सुपर फ्लॉप होगा। अब सुपर फ्लॉप होगा कि सुपर हिट होगा ये तो फिल्म आने के बाद ही पता चलेगा। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Nalanda Dastak. धन्यवाद।